कि लेक्ट्रिकल इजी में आपका फिर से स्वागत है आज मैं बात करने वाला हूं थायरिस्टर के द्वारा डिसी मोटर के गतिन इंद्र को किस प्रकार से किया जाता है उसके बाड़े में तो उसको शुरुवात करने से पहले हम देखेंगे SCR और डायोड के बारे में ठीक है दो देखिए SCR जो है यह थायरिस्टर पर जाती से आता है थायरिस्टर गुरूप से आता है यह लेक्ट्रोनिक डिवाइस है और डायोड भी जो है लेक्ट्रोनिक डिवाइस है ठीक है अब देखिए कि आपका SHR और Diode में समानता है हैं कुछ अज़ा समानता हैसी एर में ीमसा पूजिक्टिफ सप्लाई देज़ आ हैनोड में हमसा positive supply यह दो है और कैथोड में नेगेटिव सप्राइज देता है इस कंडिशन को हमलो कहता है फ़रवाड बाइस बाइस कंडिशन फ़रवाड बाइस कंडिशन ठीक है फ़रवाड बाइस कंडिशन तो इस कंडिशन में क्या होता है आप दे दिए अब देखिए इस condition के बाद अंतर आना शुरू होता है कि SCR कम काम करेगा और diode कम काम करेगा तो SCR को चाहिए होता है आदेश काम करने के लिए जब तक उसको आदेश न मिले वो काम नहीं करता है तो यहां एक gate होता है gate से उसको SCR को आदेश मिलना चाहिए तभी वो current को अपने अंदर से रभावित होने देगा ने तो नहीं होने देगा फिर diode में क्या होता है आपने फड़वाट 22 कंडिशन तो उत्पन किया अब इसको कंड़क करने के चाहिए होता है 0.7 वोल्ट के बराबर या उससे अधिक वोल्टेज तभी यह current को अपने से बुजड़ने देगा ठीक है तो इस प्रकार से यह होता है यह काम करता है कि अब कुछ हम देखते हैं जब हम इस circuit में AC supply तो AC supply का क्या होता है तो हम जाते हैं sinacridal waveform होता है AC supply का तो sinacridal waveform होता है तो अब इस circuit में जो है हमारा यह क्यवल positive half cycle यूज होगा ये एक तरह का half wave rectifier के तरह काम कर रहा है तो अब देखिए positive half cycle का आपका output के तोड़ा पे मिला क्यूं कि ये half wave rectifier के तरह में काम कर रहा है wave rectifier अब देखिए यहां positive cycle मिला है यहां positive cycle मिला अब क्या है इस circuit में कुछ इस तरह की परिश्थितिया उत्पन कुर दी गई है ताकि जिस्से हमारा ये positive half cycle जो हम देने जा रहे हैं मोटर को उस positive half cycle में हम बदलाव कर सकें कि उसके कि तरहां कि तरहां हो मोटर को नहीं देना है तो इस प्रकार शें हमारा output waveform motor को मिल पाता है अब कैसे मिलता है इसको देखने के लिए हम circuit को समझेंगे यहां देखिए हम जानते हैं कि अगर दो रोजिस्टर सपोज कि यह R1 है और R2 है इस पर बोल्टेज भी देते हैं तो यह V1 और V2 में बढ़ जाएगा उसी प्रकार से अगर हम इसमें तीन रेजिस्टर करनेक्ट कर देए और इसमें सेम भोल्टेज भी देते हैं तो यह V1 V2 और V3 में बढ़ जाएगा और हमेशा याद दखिएगा purchased R1 R2 और R3 नया है तो हमेशा यह दखिएगा भी 1 पहले की जितना अधिक नहीं रएगा भी 2 पहले जितना अधिक ने रएगा भी 3 तो नया है तो वह दुनों को जो हिस्सा मिले तो उसकी में से थोड़ा थोड़ा यह खाज आएगा सषब्ध में आगया है तो पहले की जो है बढ़ जाती है ठीक है अब देखिए वही सिस्टम को समझ लिए तो आगे देखते हैं यहां देखिए पोजिटिव हाफ साइक्ल में जो हम के उल दे रहे हैं कि आप पोजिटिव हाफ से कि एक्चुल पहले एसी में जाता है तो इनपूड दोनों साइक्ल जाता है लेक यहिए हो जता है पुजीटिव और यह नेगेटिव इस कंडिशन में क्या होथा जैसे की मैं आपको व 거지 today के काम करने के तरह को बताया तो यहाँ इसको ऐननेड को सुमल्म इस रिस्टेम्स के थ्थू जयल शुम्म का Allah है अब Colt यह तो आपको forward based condition मिल गया है लेकिन अब बात है कि इसको गेट में signal चाहिए आदेश चाहिए वह आदेश किसके द्वारा मिल रहा है डायोड को द्वारा अब डायोड जो है कप कंडॉक्ट करेगा जब 0.7 बोल्ट के बरावर है उससे अधीक voltage रहे तब वह control कैसे हो रहा है यह variable resistance है जैसे कि मैंने बताया कि अगर इसमें इसका देखिए यहां पर बढ़ेगा वाल्यू का बढ़ाएंगे तो जो फोल्टेज मिल रहा है डायोड को तो यहां क्या होता है जैसे इस resistance का इस वैल्यू बढ़ाते हैं तो जो फोल्टेज डायोड को मिलना चाहिए वह डा लगता है नहीं मिल पाता है अब जब तक इसको डायोड को 0.7 बढ़ा वड्या उससे अधिक भॉल्तेज नहीं मिलेगा तब तक वह कंड़क्ट करेगा नहीं और उक्ड़कण नहीं करेगा तो सिगनल नहीं धी 싸र के गेट को मिलेगा नहीं गेट को नहीं मिलेगा तो dot आप देया रहा हो सप्लाई देगा नहीं मोटर को तो इस कारण से यहां पर हम जो है इस पोजिटिव हाफ साइकल का किस प्रकार से उज़ करना है वो कंट्रोल कैसे हो रहा है इस वैरेरेवल रेजिस्टेंस के बैल्यू से अब देखिए यहां क्या है कि हमने ये देखिए यह यहां पे एसी का positive हाफ cycle हमने दिया अब देखिए जैसे मैंने उताया था कि यह मैं जो है की यह थोड़ा कड़्क मैं समझाता हूं मिह इसको 55 भून्ट मिल रहा था यह हैं। पॉंद्र भूर्ट इसको पास एक में सोड़ी सोड़ी देखिए यहां पर क्या सबसे शुरुआत में अगरी यहां पर हमारा बिल्कूल शुरुआत में ही आपको 0.7 बोर्ट यहीं से प्राप्थ हो रहा था जब डायूड जो है डायरेक्ट इस आरवन से था तब हमको 0.7 ब तुरंद बात से तो आपका मोटर कंटेनू इतना दूर तक के लिए कंडक्ट कर रहा था रन कर रहा था ठीक है लेकिन जब हम तो जब हम बैरेवर रिस्टेंस को नेक कर दिये तो क्या हुआ जो 0 बैलू के तुरंद बाद आपको उसको ब्रूटेज मिलना चाहिए था यू वह अब मिल रहा है यहां पर इसके बाद से इस पॉइंट के बाद समय तो बाके समय तो यह वह आफ हो गया बाके समय क्या है वह आफ है डायूट कंडक्ट करेगा नहीं कंडक्ट करेगा नहीं तो गेट को आदिस देगा नहीं अगेट को आदिस देगा नहीं तो मोटर सप सुरू हुआ तब वो कंड़क्ट करना सुरू किया और वो तब कंड़क्ट किया तब इतना हिस्सा मोटर को सप्लाई मिला तो यह जो 0.7 भूल्ट कभी यहां से मिल रहा है टैड को कभी एकदम ब्रगल से मिल रहा है यह हो सकता है आगे अगर डेस्टेंस बैलू ज्यादा कर दिया जाए तो हो सकता है उसको यहां से आँना सुरू करते हैं है यहां रोड़ आही होगा बैरियमर रिच्ट्रेंस कर तो करने करत यह है कि की ऐसा जैसा हाइड से हम घ्लु रखते ही रखते हैं उतना देड से इस डायोड को 0.7 वोल्ट या उसे अब उनको फोल्टेज मिल पाता है और उसके बाद ही यह कंड़क्ट कर पाता है इस कारण से जो है आपका हमेशा आउटफूट जो है जो है आपका इस मोटर को इस प्रकार से मिलता है अब देखिए मैंने क्यों कहा कि हाफ एक्टिफायर के तरह ही काम करता है अब देखिए निगेटिव है जब आया तो यह हो जाएगा पोजेटिव यह हो जाएगा निगेटिव निगेटिव अब जिसके कारण यह चल जाएग मिल गया और यहां पर भी नेगेटिव मिल गया ठीक है और यहां पुझेटिव मिल गया तो इस कंडिशन को बहते हैं किया reverse bias मतलब जब भी एनोड को negative and cathode को positive मिले तो उसको पता है reverse bias कि ठीक है reverse bias को बहते हैं इस condition में ये कुछ अलग की तरह काम करेगा ये भी निगेतिवाय का प्यों नहीं हो रहा है केवल पोजिटिव हाफ सीकील का प्यों हो राहा इसलिए एक तरह से हाइव स्कुल में तरह काम और अब ओटिफ़ाइट में कुश्य ecc करने लगोरगा अब लोगों का विडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल